हाई फ्रेंड्स विल्कम बैक टू योगी स्पाइसी भाबा आज हम बनाएंगे बेशन के धिर्डे चलिए रिस्टी बनाते हैं बेशन के धिर्डे बनाने के लिए हमने एक कप बेशन लिया है लाल मिर्च पाउडर ली है हल्दी ली है नमक लिया है और ये लहसुन की पेस्ट है हरा धनिया लिया है तेल लिया है पानी लिया है और ये प्याज मेंने आधी काटी काट ली है धिर्डे को उपर से तेल लगा लेके लिए हम यह बेशन एक बावल में दे लेंगे और इसमे आदाट इस्पून डाल मिर्च पावडर डालेंगे आदाट इस थूड़ी सी हल्दी डालेंगे स्वादा नुसार नमक डालेंगे लेसुन की पेस्ट डालेंगे इसमें और यह राधनिया डालेंगे इसमें हमें आदाट इस्पून तेल डालना है और इसमें अब पानी डालना है थोड़ा थोड़ा ही डालना है हम पकोड़े जैसे बनाते है उसके लिए जैसा घोल बनाते है उससे थोड़ा पतला घोल हमें यह बनाना है हमारा बैटर अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम इसमें और थोड़ा सा पानी डाल के इसे पतला कर लेंगे हमारा बैटर धीरिडे बनाने के लिए तैयार है अब हम एक पैन में पैन तेल डाल लेंगे यह चारो तरब से हमें पेला नाहे तेल हम इस पैस से इसे तेल फैला लेंगे हमारी पैन गरम हो चुके है अब हम इसमें यह इस पर यह बैटर डालेंगे इसे हमें गोल गोल फैला लेना है हम इस से पलटेंगे दिखिए एक तरब से यह गोल्डन ब्राउन हो गया है हम इस पर उपर से थोड़ा सा तेल लगा लेंगे हमारा दिरिडा हो गया है पक चुका है अच्छे से अब हम इससे निकाल लेंगे और इस तरह से हम सारे दिरिडे बना लेंगे हमें इसे पहले दीमी आज पर ही अच्छे से होने देना है आपके गर्मा गरम बेशन के दिरिडे खाने के लिए तैयार है इस पर आपने मुकाराज डाल के खाने से यह बहुत अच्छे लगते हैं आपको मेरे रिसीप यह ची लगे तो मेरे टाइनल को लाइक तरे और सस्क्राइब करना ना भूले